नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आपको लैपटॉप चलाना नहीं आता है, आपको लैपटॉप के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को पूरा ध्यान से बस देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आपको लैपटॉप चलाना बिल्कुल शुरू से सिखाने वाला हूँ। अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं तो मैं आपको 100% की गारंटी देता हूँ कि आप लैपटॉप चलाना सीख जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
देखिए दोस्तों, ये है मेरा लैपटॉप। इसी लैपटॉप का इस्तेमाल करके हम लोग लैपटॉप चलाना बिल्कुल शुरू से सीखने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको लैपटॉप चलाना तो सिखाऊंगा ही, साथ में हम लैपटॉप को कैसे चालू करते हैं, कैसे बंद करते हैं, डेस्कटॉप किसे कहते हैं, आइकन किसे कहते हैं, किसी भी सॉफ्टवेयर को ओपन कैसे करते हैं, लैपटॉप के साथ इंटरनेट कैसे कनेक्ट करते हैं, टास्क बार क्या होता है, स्टार्ट मेनू क्या होता है, कोई भी फ़ोटो और कोई भी वीडियो को कैसे जो है प्ले करके देखते हैं। इसके अलावा लैपटॉप की और भी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। बस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, सारी चीज़ें जो है आप सीख जाएंगे कि लैपटॉप कैसे चलाते हैं। सबसे पहले हम लोग सीखते हैं कि किसी भी लैपटॉप को ऑन कैसे करते हैं, यानी कि चालू कैसे करते हैं। देखिए, आपके पास जिस भी कंपनी का लैपटॉप है उसके अंदर जो है एक पावर बटन होता है, जैसे कि मेरे लैपटॉप में वहाँ पर है, आपके लैपटॉप में यहाँ पर भी हो सकता है, बीच में भी हो सकता है, एक पावर बटन ज़रूर होगा। आपको क्या काम करना है, सबसे पहले अपने लैपटॉप को ऑन करने के लिए इसी पावर बटन को जो है प्रेस कर देना है। जब आप एक बार जो है पावर बटन को प्रेस कर देते हैं तो उसके बाद जो है आपके लैपटॉप में लाइट जलने लगती है। थोड़ी देर तक आपको यहाँ पर वेट करना होता है, ऑटोमेटिक जो है आपका लैपटॉप इस तरीके से ऑन हो जाता है। अगर आपने पासवर्ड लगाया होगा तो आपको कीबोर्ड में कोई भी एक बटन को प्रेस कर देना है। इसके बाद जो है आपसे पासवर्ड मांगेगा, तो जो भी आपने पासवर्ड लगाया है वो पासवर्ड जो है आप इसके अंदर भरेंगे। पासवर्ड डालने के बाद जो है आपका लैपटॉप कुछ इस तरीके से ऑन हो जाता है। अब आप अपने लैपटॉप को इस्तेमाल कर सकते हैं। लैपटॉप को ऑन हो जाने के बाद अगर आप अपने लैपटॉप को माउस से चलाना चाहते हैं तो माउस के बारे में थोड़ा सा आप समझ लीजिए। माउस में जो है एक लेफ़्ट बटन होता है और एक राइट बटन होता है और एक स्क्रॉल बटन होता है। इससे जो है हम ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं। इससे जो है हम किसी भी प्रोग्राम को, फाइल फोल्डर को ओपन करते हैं। सिंगल क्लिक करके भी, यानी एक बार क्लिक करोगे तो सिंगल क्लिक कहलाएगा और दो बार जल्दी जल्दी से क्लिक कर दोगे तो डबल क्लिक कहलाएगा। किसी फाइल या फोल्डर या फिर किसी भी वीडियो की प्रॉपर्टीज चेक करने के लिए माउस का राइट बटन का क्लिक का जो है इस्तेमाल किया जाता है। यही चीज़ जो है अगर यहाँ पर समझा जाए, मान लीजिए आप माउस से जो है अपना लैपटॉप नहीं चलाना चाहते हैं, आप जो है टच पैड से जो है लैपटॉप चलाना चाहते हैं तो कैसे चलाएंगे। देखिए, इसमें भी जो है इधर एक लेफ्ट बटन होता है इस साइड में, और इधर एक राइट बटन होता है। जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो राइट क्लिक हो जाएगा, ठीक है। इधर राइट होता है और इधर लेफ्ट। और अगर आपको सिंगल क्लिक करना है तो आप लेफ्ट क्लिक को एक बार क्लिक करेंगे तो सिंगल क्लिक कहलाएगा, और अगर आप जो है दो बार जल्दी जल्दी से क्लिक कर देंगे तो डबल क्लिक कहलाएगा। और राइट क्लिक तो मैंने आपको बता ही दिया है। लेकिन अगर आप जो है टच करके क्लिक करना चाहें तो कैसे करेंगे, देखिए टच करने के लिए आप इस बीच में जो है कहीं पर भी एक बार क्लिक करेंगे इस तरीके से तो सिंगल क्लिक कहलाएगा, ठीक है। और दो बार जो है जल्दी जल्दी से क्लिक कर देंगे तो डबल क्लिक कहलाएगा। किसी फोल्डर फाइल प्रोग्राम को ओपन करने के लिए डेस्कटॉप पे से आपको दो बार जो है डबल क्लिक करना होता है तभी ओपन होगा। इसके अलावा अगर आपको जो है इसका राइट क्लिक वाला ऑप्शन लेकर आना है तो आपको दो उंगलियां इस तरीके से बनानी है और एक ही बार जो है बीच में इस तरीके से टच कर देना है। तो देखिए राइट क्लिक वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। इस तरीके से उंगलियां बनाइएगा और बीच में जो इस तरीके से क्लिक कर देंगे तो राइट क्लिक वाला ऑप्शन आप इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके अलावा आप देखोगे माउस में एक स्क्रॉल बटन होता है, इससे जो है हम किसी भी पेज में ऊपर नीचे स्क्रॉल करने के काम में लेते हैं। अगर ये काम जो है आपको टच पैड से करना हो तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए जो है आपको ये जो दो उंगलियां ना इस तरीके से बनानी है और इस तरीके से आपको स्क्रॉल करना है। इस तरीके से करोगे तो नीचे स्क्रॉल होगा, ऊपर इस तरीके से करोगे तो ऊपर स्क्रॉल होगा, स्क्रॉल करने के लिए, ठीक है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखोगे आपका जो माउस पॉइंटर है वो दिखाया गया है। अगर आप इसको इस डेस्कटॉप पे जो है घुमाना चाहो इधर उधर तो आप माउस का लेफ्ट क्लिक इस पर टच करेंगे और जिधर भी लेके जाना है इस तरीके से आप जो है घुमा सकते हैं। इस प्रोग्राम पे लेके जाना है तो आप यहाँ पर ला करके छोड़ दीजिएगा, इस प्रोग्राम पे आ जाएगा। इसी तरीके से इधर लेके आना है, मान लीजिए आप यहाँ तक टच हो गया है लेकिन आपका जो माउस पॉइंटर है अभी बीच में ही अटका है और आपका जो अंगुली है वो लास्ट तक टच हो गया है, तो आप यहाँ से फिर से उठाएंगे और फिर से यहाँ से रख करके इस तरीके से लेके आएंगे तो देखिए जो है लास्ट में आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आप उठा उठा करके इधर ला के सकते हैं और उठा करके इधर भी जिधर मर्जी चाहे उधर माउस पॉइंटर को घुमाना चाहें तो एक ही उंगली से इस तरीके से आपको घुमाना होता है। तो मेरे ख्याल से जो है आप माउस के बारे में भी समझ गए हैं और टच पैड के बारे में भी समझ गए हैं। हमने जो है अपने लैपटॉप को ऑन कर दिया है, यानी कि चालू कर दिया है। चलिए अब जो है हम लोग सीखते हैं कि लैपटॉप कैसे चलाते हैं। इसके लिए जो है मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में सारी चीज़ें समझाने वाला हूं ताकि सारी चीज़ें पूरी क्लियर तरीके से समझ आए।
देखिए दोस्तों, जब आपका लैपटॉप ऑन हो जाता है तो ऑन होने के बाद यहाँ से यहाँ तक ये जो आपको स्क्रीन दिखाई दे रही है ना, इसे जो है डेस्कटॉप बोला जाता है। और नॉर्मल हम लोग अपनी भाषा में इसे लैपटॉप की स्क्रीन बोलते हैं, लेकिन इसका जो वास्तविक नाम है वो है डेस्कटॉप। डेस्कटॉप पर आपको ये छोटे-छोटे से डब्बे बने हुए दिखाई दे रहे हैं, इनको जो है आइकन बोला जाता है। आइकन जो है सिस्टम के भी हो सकते हैं, किसी प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर के भी हो सकते हैं, किसी फाइल या फोल्डर के भी हो सकते हैं। ये आइकन जो है आप अपनी इच्छा अनुसार यहाँ से हटा सकते हैं और यहाँ पर और भी आइकन को रख सकते हैं। डेस्कटॉप के ठीक नीचे आपको ये जो पट्टी दिखाई दे रही है
इसे जो है टास्क बार बोला जाता है। टास्क बार पे जो है आपको स्टार्ट बटन मिलता है, इसके अलावा सर्च बार और जितने भी आपने प्रोग्राम पिन करके रखे होंगे वो मिलेंगे। इसके अलावा कुछ ऐसी सेटिंग और इंटरनेट कनेक्शन की सेटिंग्स मिल जाती है। चलिए इनके बारे में जो है एक एक करके हम लोग समझते हैं। देखिए टास्क बार में जो सबसे पहला आपको ऑप्शन मिलता है वो है स्टार्ट बटन। आप इस पर क्लिक करके जो है अपने कंप्यूटर में जितने भी प्रोग्राम हैं उनको ऑल ऐप्स पर क्लिक करके उन्हें देख सकते हैं और जिनकी आपको ज़रूरत है, जिन्हें आप चलाना चाहते हैं, उन पर क्लिक करके उन्हें ओपन कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हम जो है Excel को ओपन करना चाहते हैं तो हम स्टार्ट बटन पे क्लिक किए थे, ऑल ऐप्स पे गए थे और यहाँ पर हमको Excel मिला तो हम Excel पर क्लिक करके Excel सॉफ्टवेयर को जो है अपने लैपटॉप के अंदर ओपन करके इस्तेमाल कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आप ब्लैंक वर्कबुक पर क्लिक करके Excel को जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर जो है आप Excel को इस्तेमाल करने के बाद इसे मिनिमाइज करके टास्क बार पे रखना चाहें तो आप यहाँ पर क्लिक करके इसे मिनिमाइज करके टास्क बार पे रख सकते हैं। ज़रूरत पड़ने पर आप इस पर क्लिक करके जो है इसे मैक्सिमाइज करके दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर रिस्टोर और डाउन का बटन मिलता है, आप इस पर क्लिक करके डाउन कर सकते हैं और इस पर क्लिक करके दोबारा से इसे रिस्टोर कर सकते हैं। अगर आप जो है इस विंडो को पूरी तरीके से बंद करना चाहें तो आप यहाँ पर क्लोज पर क्लिक करके इसे जो है बंद कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको समझ आ गया होगा कि स्टार्ट बटन पर क्लिक करके आप किसी भी प्रोग्राम को, सॉफ्टवेयर को ओपन कर सकते हैं। इसके बाद जो अगला ऑप्शन आपको दिया जाता है वो है सर्च का। आप इस पर क्लिक करके अपने लैपटॉप के अंदर से कोई भी प्रोग्राम को, कोई भी सॉफ्टवेयर को सीधा सर्च करके ओपन कर सकते हो। जैसे कि अगर हमें Excel ही ओपन करना है तो हम यहाँ पर Excel टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद देखिए यहाँ पर जो है Excel सॉफ्टवेयर आ जाएगा। अब आप जो है इसे ओपन करना चाहो तो आप यहाँ पर भी क्लिक कर सकते हो और यहाँ पर भी क्लिक कर दोगे तो ये जो है ओपन हो जाएगा। इसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो है हमारा न्यू डेस्कटॉप का। आप अपने एक ही लैपटॉप के अंदर एक से ज़्यादा डेस्कटॉप बना करके उन्हें इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि हम पहले डेस्कटॉप पर हैं और यहाँ पर जो है हम Excel सॉफ्टवेयर को मान लीजिए ओपन कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर Excel पर काम कर रहे हैं, लेकिन हमें एक नया डेस्कटॉप बनाना है और हम जो है उसे सीक्रेट रखना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर क्लिक करके एक नया डेस्कटॉप इस तरीके से बना लेंगे। तो देखिए ये जो डेस्कटॉप खुला है इस पर Excel नहीं ओपन है, आप यहाँ पर देख सकते हो। लेकिन अगर आप यहाँ पर क्लिक करके पहले वाले डेस्कटॉप पर आते हैं तो आप यहाँ पर देखोगे आपका जो Excel सॉफ्टवेयर है वो ओपन है, आप यहाँ पर देख पाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप सीक्रेट डेस्कटॉप बना करके अपने दोस्तों से जो है कुछ चीज़ों को छुपा सकते हो जिन्हें आप दिखाना नहीं चाहते हैं। और अगर आप इन्हें इस डेस्कटॉप को हटाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके डेस्कटॉप को बंद भी कर सकते हैं। इसके बाद जितने भी आपको आइकन दिखाई दे रहे हैं ना, ये मेरे द्वारा पिन किए गए वो आइकन हैं जिन्हें मैं बार-बार इस्तेमाल करता हूँ। इसी तरीके से आप भी जो है अपने कंप्यूटर से कोई सॉफ्टवेयर, कोई फाइल, फोल्डर को आप यहाँ पर पिन करके रख सकते हो जिन्हें आप बार-बार इस्तेमाल करते हो।
जैसे कि हम चाहते हैं कि ये जो हमने Excel को ओपन किया है ये हमें जो है अंदर जा कर के बार-बार सर्च करके ओपन ना करना पड़े, हम जो है Excel को यहीं पर जो है पिन करके रख दें। तो इस कंडीशन में आपको एक बार जो है Excel को ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद Excel पर ही आने के बाद माउस का राइट क्लिक करिएगा और यहाँ पर जो है पिन टू टास्क बार का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर देंगे तो ये पिन हो जाएगा। अब आप जो है अगर Excel को बंद भी कर देते हैं पूरी तरीके से, यहाँ से क्लोज भी कर देते हैं, तो भी जो है Excel आपके टास्क बार पे हमेशा रहेगा। आप इस पर क्लिक करके यहीं से जो है Excel को इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके बाद अगला ऑप्शन है शो हिडन आइकन का, जिस पर क्लिक करके आप उन आइकन को देख सकते हो जो कि हाइड होकर के यहाँ पर रहते हैं। अगर आप इन्हें इस्तेमाल करना चाहो तो डायरेक्ट यहीं से जो है इस्तेमाल भी कर पाओगे। इसके बाद जो है अगला ऑप्शन मिलता है ड्राइव का। आप इस पर क्लिक करके अपनी जो है ड्राइव पर कौन-कौन सी चीजें अपलोड हो रही हैं, किस फोल्डर में अपलोड हो रही हैं, वो सब डिटेल जो है यहाँ पर देख सकते हो। ड्राइव जो है जब इंटरनेट ऑन रहता है तब जो है काम करती है। इसके बाद अगला ऑप्शन है लैंग्वेज का। आप कौन सी लैंग्वेज को इस्तेमाल कर रहे हैं वो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। फिलहाल अगर आपने नया लैपटॉप लिया होगा तो आपको गूगल इनपुट टूल शायद न मिले, क्योंकि मैंने ये अलग से डाउनलोड और इंस्टॉल किया है। आपको यहाँ पर केवल एक ही भाषा मिले। तो कहने का मतलब ये है कि आप जितनी भी भाषा को वर्तमान समय में इस कंप्यूटर में इस्तेमाल कर रहे हैं वो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। इसके अलावा जो अगला ऑप्शन है वो है इंटरनेट का। इस पर क्लिक करके जो है आप इंटरनेट को अपने लैपटॉप से कनेक्ट कर पाएंगे, ब्लूटूथ को ऑन कर पाएंगे, एयरप्लेन मोड को ऑन कर पाएंगे, बैटरी सेवर को ऑन कर पाएंगे, लाइट नाइट को, एक्सेसिबिलिटी को। इसके अलावा जो है यहाँ से आप जो है इसकी ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इसका जो वॉल्यूम है उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बैटरी की परसेंटेज देख सकते हैं। इसके अलावा इसमें कुछ एडिट करना है तो आप पेंसिल के आइकन पर क्लिक करके इनमें से कोई आइकन को यहाँ से हटा सकते हैं और ऐड करना हो तो आप ऐड पर क्लिक करके ये सारे आइकन यहाँ पर ऐड भी कर सकते हैं। जैसे कि हमें मोबाइल हॉटस्पॉट ऐड करना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए वो जो है यहाँ पर ऐड हो जाएगा। इसके बाद हम डन पर क्लिक करेंगे तो मोबाइल हॉटस्पॉट जो है यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अगर आपको इसे यहाँ से हटाना है तो आप यहीं पर क्लिक करिए और यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो वो अनपिन हो जाएगा और यहाँ पर डन पर क्लिक कर दीजिएगा। इसके अलावा आप सेटिंग पर क्लिक करके ऑल सेटिंग पर भी जा सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग जो है थोड़ा सा ये सीख लेते हैं कि लैपटॉप के साथ जो है इंटरनेट कैसे कनेक्ट करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद ये जो वाईफाई का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ से जो है आपको वाईफाई को ऑन करना है। तो चलिए हम यहाँ पर वाईफाई को ऑन करते हैं। इसके बाद जो है जो भी आपके आसपास वाईफाई ऑन रहेगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। जैसे कि मैंने अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन किया है। अगर आप भी जो है अपने मोबाइल फ़ोन से इंटरनेट लैपटॉप में कनेक्ट कराना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल फ़ोन में इंटरनेट को ऑन करिए। इसके बाद जो है हॉटस्पॉट को ऑन करिए। इसके बाद जो है जब आप लैपटॉप में वाईफाई ऑप्शन को ऑन करेंगे तो यहाँ पर आपके मोबाइल फ़ोन का नाम दिखाई देगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, कनेक्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है आपसे पासवर्ड मांगेगा, तो जो भी आपके हॉटस्पॉट का पासवर्ड है आप वो यहाँ पर डालेंगे। पासवर्ड डालने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है और इसके बाद जो है आपके लैपटॉप के साथ जो है वाईफाई कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट हो जाने के बाद देखिए इस तरीके से कनेक्टेड लिखा हुआ आ जाएगा और यहाँ पर अब आप देखोगे वाईफाई का सर्वर भी बना रहेगा। अब आप जो है अपने लैपटॉप में इंटरनेट को चला सकते हैं। इसी के जो बगल में है आपको स्पीकर का बटन मिलता है, आप इस पर क्लिक करके स्पीकर की आवाज़ को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद आपको जो है बैटरी का आइकन मिलता है, इस पर आप क्लिक करके अपनी बैटरी की परसेंटेज को यहाँ पर देख पाओगे कि आपकी बैटरी कितनी चार्ज है। इसके बाद जो है आपको टाइम और डेट का ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पर जो है आपको टाइम भी शो होता है और डेट भी शो होती है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको डेट और टाइम के साथ नोटिफिकेशन बार भी मिलता है। अगर आपको जो है यहाँ पर कोई नोटिफिकेशन आया है तो वो जो है आपको यहाँ पर शो होगा। इसके बाद आपको अगला ऑप्शन मिलता है को पायलट का। ये जो है विंडोज़ के अंदर एक नया ऑप्शन जोड़ा गया है जो कि विंडोज़ की तरफ से दिया गया है। को पायलट एक एआई फीचर है जहां पर जो है आप इसका इस्तेमाल करके आपके मन में जो भी सवाल हैं आप उन्हें यहां पर टाइप करके उनके जवाब जो है डायरेक्ट को पायलट से ही यहीं पर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी सवाल पूछना हो डायरेक्ट आप को पायलट से यहाँ पर पूछ पाएंगे। तो ये रहा दोस्तों डेस्कटॉप का पूरा परिचय। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप जो है अपने लैपटॉप में कोई भी प्रोग्राम को कैसे ओपन करेंगे। देखिए प्रोग्राम को ओपन करने के लिए आपको स्टार्ट बटन पर ही क्लिक करना है, ऑल ऐप्स पे जाना है और यहाँ से आप जो भी प्रोग्राम को इस्तेमाल करना चाहते हैं उस पर जो है आप क्लिक करके उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको Excel को इस्तेमाल करके बताया था। इसके अलावा आप जो है सर्च बटन पे क्लिक करके डायरेक्ट जो है कोई प्रोग्राम को यहाँ पर सर्च करके भी ओपन कर सकते हो। इसके अलावा हम लोग ये जानते हैं कि अगर जो है आप डेस्कटॉप पर अपनी फ़ोटो लगाना चाहते हैं, यहाँ पर आप अपनी फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे। इसके लिए जो है सबसे पहले आपको उस फोटो को ओपन कर लेना है जिसे जो है आप यहाँ पर लगाना चाहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैं ये वाली फ़ोटो को ले लेता हूँ। हम ये वाली फ़ोटो एग्जाम्पल के लिए बता रहे हैं, आप अपनी फ़ोटो यहाँ पर लगा पाएंगे इसी तरह से। जिस भी फोटो को आपको लगाना है उस फोटो पर माउस बटन का राइट बटन क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको ऑप्शन मिलेगा set as a desktop background, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है देखिए ऑटोमेटिक जो है सेट हो जाएगा, देख सकते हो यहाँ पर सेट हो गया है। इसी तरीके से आपकी भी जो है फोटो यहाँ पर सेट हो जाएगी। लेकिन आप जो है कंप्यूटर में जो वॉलपेपर दिए गए हैं, जो थीम दिए गए हैं डिफ़ॉल्ट, उन्हें अगर सेट करना चाहते हो तो कैसे करोगे। इसके लिए जो है आपको डेस्कटॉप पर माउस का राइट क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको शो मोर पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पर्सनलाइज का ऑप्शन मिलेगा, आपको पर्सनलाइज पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है डायरेक्ट आप जो है पर्सनलाइज वाले ऑप्शन में आ जाएंगे, जहाँ पर आपको पहले से ही डिफ़ॉल्ट कई सारे जो है थीम मिल जाते हैं, जिन्हें आप जो है इन पर क्लिक करके इनको जो है इस्तेमाल कर पाओगे। देखिए जैसे कि मैंने इस पर क्लिक किया तो ये जो है हमारा चेंज हो गया है, पहले जैसा हो गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम लोग जान लेते हैं कि लैपटॉप में अगर आप YouTube open करना चाहें तो कैसे ओपन करेंगे। इसके लिए जो है जैसा कि मैंने आपको बताया कि इंटरनेट आप कनेक्ट करा लीजिए। इसके बाद जो है आपके लैपटॉप में गूगल क्रोम ब्राउज़र होगा। अगर गूगल का क्रोम ब्राउज़र नहीं है तो माइक्रोसॉफ्ट का एज ब्राउज़र ज़रूर होगा। आप कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा डबल क्लिक करके। ओपन करने के बाद जो है आपको यहाँ पर जो सर्च बार दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है और लिखना है W W dot YouTube dot com. इसके बाद जो है पहला जो वेबसाइट मिल रहा है यूट्यूब का, आपको इस पर क्लिक करना है तो आपके सामने जो है यूट्यूब ओपन हो जाएगा। इस तरीके से आप जो है अपने लैपटॉप में इस तरीके से यूट्यूब को इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके बाद हम लोग जान लेते हैं कि अगर आप अपने लैपटॉप में कोई भी फोटो, कोई भी वीडियो, कोई भी मूवी, कोई भी गाना देखना चाहते हैं तो वो आपको कहाँ पर मिलता है। देखिए कोई भी मूवी हो, गाना हो, वीडियो हो, ऑडियो हो, वो आपको जो है दिस पीसी में मिलेगा। दिस पीसी को जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपने जितना ड्राइव बनाया होगा वो ड्राइव दिखाई देगा। देखिए सी ड्राइव में जो है हमारे कंप्यूटर के प्रोग्राम होते हैं, इसलिए हमें इसे छेड़ना नहीं चाहिए। बाकी जितनी भी ड्राइव आपके पास है आप उसमें आप जो है बारी बारी से चेक करिएगा कि आपने जो है किस ड्राइव में फोटो, वीडियो या फिर गाना, मूवीज वगैरह रखा है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर मेरे पास दो ड्राइव है और मैंने जो है डी ड्राइव में रखा है। डी ड्राइव के अंदर देखिए एक्सपोर्ट की वीडियो है, जितनी मैंने वीडियो बनाई है वो सब वीडियो यहाँ पर मिला है। और इसी तरीके से मैंने यहाँ पर थंबनेल भी बनाए हैं तो थंबनेल यहाँ पर मिले हैं, यानी कि फोटो। इसी तरीके से आपकी फोटो, आपने जो वीडियो रखा होगा वो सब कुछ जो है इस तरीके से मिल जाता है। आप जो भी वीडियो प्ले करना चाहते हैं, प्ले करना बहुत आसान है, बस आप उस पर डबल क्लिक कर देंगे तो वो जो है इस तरीके से प्ले हो जाता है। डबल क्लिक जैसे ही आपने किया तो इस तरीके से जो है प्ले हो जाता है, ठीक है, वो चलने लगेगा।
नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का डिजिटल GULAB GURU। लेकिन मोबाइल नंबर जहां पर जो है।
आप जो इस तरीके से भगा करके इसको देख सकते हैं, यहाँ से क्लोज कर देंगे, ठीक है। इसी तरीके से आप जो है कोई अगर फोटो ओपन करना चाहते हैं तो मैं फोटो भी ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो है हम इस फोटो को ओपन कर लेते हैं डबल क्लिक करके, तो देखिए हमारे लैपटॉप में जो है इस तरीके से फोटो ओपन हो जाती है। आपके भी लैपटॉप में जो भी फोटो होगा इसी तरीके से ओपन होगा। आप फोटो को मिनिमाइज करके रख सकते हैं, रिस्टोर डाउन कर सकते हैं, या फिर यहाँ से जो है क्लोज पर क्लिक करके क्लोज कर सकते हैं। तो इस तरीके से जो है आप अपने लैपटॉप में कोई वीडियो, फोटो, गाना वगैरह जिस भी फोल्डर में आपने रखा होगा वो आपको दिस पीसी के अंदर ही मिल जाएगा। इसके अलावा आप चाहो तो फाइल एक्सप्लोरर को भी जो है ओपन करके उसके अंदर भी ढूंढ सकते हो, जो कि अगर आपका डेस्कटॉप पर फाइल एक्सप्लोरर मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, वरना आपको सर्च पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखना है फाइल एक्सप्लोरर। इसके बाद ये आ जाएगा, आप इस पर क्लिक करिएगा तो इसके बाद जो है आपके सामने डेस्कटॉप का, डाउनलोड का, डॉक्यूमेंट का, ये सब फोल्डर मिल जाएगा। वीडियो के अंदर वीडियो वाला रहेगा, म्यूजिक रहेगा, पिक्चर के अंदर पिक्चर वाला। डेस्कटॉप पे अगर आपने कोई फोटो वगैरह रखा है तो आप डेस्कटॉप पर क्लिक करोगे तो वो जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों अब जो है आप लैपटॉप चलाना सीख गए हैं। इस तरीके से आप अपने लैपटॉप को चला सकते हैं। लेकिन लैपटॉप को चलाने के बाद जो है इसे बंद भी करना होता है और बंद करने का आपको सही तरीका ज़रूर पता होना चाहिए। देखिए बंद करने का जो सही तरीका है वो ये है कि आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करिएगा, यहाँ पर आपको एक पावर का बटन मिलेगा, आप पावर बटन पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर आपको एक शट डाउन का बटन मिलेगा, आप शट डाउन पर क्लिक करिएगा तो आपका लैपटॉप जो है शट डाउन हो जाएगा और इसके बाद आप इसे बंद करके रख सकते हैं। ये दोस्तों बिल्कुल सही तरीका है। और एक और मैं आपको शॉर्टकट तरीका बता देता हूं, आप अल्ट बटन के साथ F4 button को दबाएंगे तो इस तरीके से शट डाउन करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से आप शट डाउन ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और ओके पर क्लिक कर देंगे तो शट डाउन हो जाएगा। ये एक शॉर्टकट तरीका है लैपटॉप को शट डाउन करने का। ज़्यादातर जो है आपको ये वाला तरीका इस्तेमाल करना है जो कि मैंने आपको मैनुअली बताया है। शॉर्टकट तरीके से आपको जो है ज़्यादातर अपने लैपटॉप को शट डाउन नहीं करना है। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग बात कर रहे थे कि लैपटॉप कैसे चलाते हैं। बिल्कुल शुरू से मैंने आपको समझाया है एक एक चीज़ों को, और अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा है तो मुझे पूरा भरोसा है कि आपको लैपटॉप चलाना आ गया है। और दोस्तों अगर आप लैपटॉप चलाने में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, लैपटॉप की ए टू जेड जानकारी सीखना चाहते हैं तो आप सीधा-सीधा यूट्यूब पर आइए, GULAB GURU सर्च करिए, चैनल आएगा, आप इस पर क्लिक करिएगा और यहाँ पर जो है आप वीडियो पर क्लिक करके बहुत सारे वीडियो मैंने बनाए हैं, आप इन सभी वीडियो को देख सकते हैं। इसके अलावा आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करिएगा तो खजाना खुलेगा। जी हाँ दोस्तों, खजाना। आप यहाँ पर कंप्यूटर लैपटॉप की जो भी बेसिक जानकारियां हैं उनको केवल 35 वीडियो में ही सीख जाएंगे। हिंदी टाइपिंग सीख जाएंगे, अंग्रेजी टाइपिंग सीख जाएंगे, MS Word, Excel, power point, photoshop, internet, Excel के फार्मूले, टैली, एक्सेस, ये सब कुछ जो है आपको बिल्कुल फ्री में मिल रहा है मेरे भाई। तो आप चैनल पर ज़रूर विजिट करें अगर आपको कंप्यूटर लैपटॉप में एक्सपर्ट बनना है तो। और अगर आप नई नई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप वीडियो पर क्लिक करेंगे तो जितनी भी मैंने नई नई वीडियोस बनाई हैं वो सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करिए। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करिए। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।